Hello friends, welcome on my channel. Lucent modern history के सीरीज में हम इस वीडियो में economic impact of British rule, मतलब कि ब्रिटिश रूल का इंडिया में आर्थिक प्रभाव क्या पड़ा, उसके MOST IMPORTANT QUESTIONS करेंगे जो कि आपके प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where was the first cotton mill in India establish. पहला कॉटन मिल जो है इंडिया में कहाँ एस्टेब्लिश किया गया था? तो इसका आंसर होगा बी, मुंबई में। मुंबई में जो है पहला कॉटन मिल जो है इंडिया का एस्टेब्लिश किया गया था। और ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, SSC में दो बार पूछा जा चुका है और मे बी अपकमिंग एग्जाम्स में भी इसे पूछा जाए, तो इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, where was the first iron and steel industry of India establish. पहला जो है iron and steel industry India का कहाँ एस्टेब्लिश किया गया था? तो ये होगा आपका जमशेदपुर, ऑप्शन सी। जमशेदपुर में पहला आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री जो है एस्टेब्लिश किया गया था 1905 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, during colonial rule in India the permanent settlement was introduced by. जो परमानेंट सेटलमेंट था मतलब कि अस्थायी बंदोबस्त, वो किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो ये जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा जो है इंट्रोड्यूस किया गया था, ऑप्शन सी। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो है परमानेंट सेटलमेंट या इसे अस्थायी बंदोबस्त कहते हैं, इसको जो है इंट्रोड्यूस किया था। परमानेंट सेटलमेंट में क्या था कि जमींदार और ब्रिटिशर्स के बीच में जो है वो समझौता हुआ था, जिसमें जो है जमींदार जो हैं वो लगान कलेक्ट करते थे कहाँ, किसान से, और उसका कुछ पार्ट जो है अपने पास रख लेते थे और बाकी का जो हिस्सा है वो ब्रिटिशर्स को दे देते थे। तो यही जो है परमानेंट सेटलमेंट था। और ये जो है आपका बिहार और बंगाल के एरिया में जो है इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, the first railway line in India was opened in the year. पहला रेलवे लाइन जो है इंडिया में वो किस साल ओपन हुआ था? तो ये 1853 में, ऑप्शन बी। और ये जो है रेलवे लाइन मुंबई से थाने था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, Gandhi's intervention in the Ahmedabad mill strike in 1918 resulted in the enhancement of wages for the workers by. जो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में गांधी जी का जो इंटरवेंशन था उसके कारण जो है वहाँ के वर्कर्स के वेज में, मतलब उनके पेमेंट में कितना का इन्हांसमेंट हुआ था, कितना बढ़ा था? तो 35% जो है वो इन्हांसमेंट हुआ था। वर्कर्स की डिमांड थी 50% का और जो मिल के ओनर थे वो कह रहे थे 20% के लिए इन्हांसमेंट के लिए, लेकिन गांधी जी इसमें इंटरवेन किए थे जिसके कारण जो है ये 35% जो है इंक्रीज हुआ था उनका वेज। और गांधी जी को अहमदाबाद इनवाइट किसने किया था, ये मिल के जो वर्कर्स हैं उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो वो थी अनसुईया बेन साराभाई। इन्होंने जो है गांधी जी को इनवाइट किया था अहमदाबाद, वहाँ के जो मिल वर्कर्स हैं उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, the main grievance of peasants in Champaran Satyagraha 1917 was regarding. जो चंपारण सत्याग्रह हुआ था उसमें मेन ग्रीवेंसेस जो था पीजेंट्स का, किसान का क्या था, तो वो था तिनकठिया सिस्टम का। तिनकठिया सिस्टम में क्या था कि 20 कट्ठा ज़मीन पे तीन कट्ठा जो है आपको इंडिगो, इंडिगो मतलब नील, नील की खेती करना अनिवार्य था, मतलब एकदम जो है कंपलसरी था। ब्रिटिशर्स उस पर नील की खेती कराते थे। तो इसी को जो है तीन कट्ठिया सिस्टम कहा जाता था, थ्री बाई ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी कट्ठा में तीन कट्ठा में आपको नील की खेती करनी ही है। और जो नील का उत्पादन करते थे किसान, उसको जो है ब्रिटिशर्स खरीदते थे और काफी कम दाम जो है वो किसान को देते थे। तो इसलिए ये जो है चंपारण सत्याग्रह हुआ था। और ये जो है गांधी जी के द्वारा किया गया था चंपारण सत्याग्रह। और गांधी जी को किसने चंपारण इनवाइट किया था? तो राजीव कुमार शुक्ल ने। इन्होंने जो है गांधी जी को इनवाइट किया था चंपारण आने के लिए और वहाँ के किसान की जो हालत थी उनको देखने के लिए उन्होंने इनवाइट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। India Factory Act was promulgated in the year. India Factory Act कब आया था, किस ईयर में? तो 1881 में, ऑप्शन बी। और उस समय इंडिया का वायसराय कौन था? Lord Ripon. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who among the following Indian freedom fighter made an attempt to estimate the per capita income of India? कौन इंडियन फ्रीडम फाइटर्स हैं जिन्होंने पर कैपिटा जो है इनकम उसको एस्टिमेट किया था? तो वो थे दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन डी। इन्होंने जो है first time per capita income को एस्टिमेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Under which of the following system the British government collected revenue directly from the farmers? किस सिस्टम के अंतर्गत ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो रेवेन्यू डायरेक्टली किसान से कलेक्ट करते थे? तो ये आपका रैयतवाड़ी सिस्टम के अंतर्गत, ऑप्शन बी। रैयतवाड़ी सिस्टम के अंतर्गत जो है ब्रिटिश government directly revenue collect करते थे फार्मर्स से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who started the public works department in India in 1848? 1848 में किसने जो है पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को स्टार्ट किया था? तो वो था लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन बी। इसने जो है पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट 1848 में स्टार्ट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। The cause of decline of textile industry in eighteen century in Bengal was. क्या कारण था डिक्लाइन होने का टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एटीन सेंचुरी में? तो वो था आपका high tariff rate on export to Britain. मतलब जो सामान, जो फिनिश्ड गुड यहाँ से ब्रिटेन जाता था इंडिया से, उस पर हाई टैरिफ रेट लग जाता था। तो हाई टैरिफ रेट लगने की वजह से दाम जो है बढ़ जाता था, और दाम जो ज़्यादा बढ़ जाता था तो वहाँ पे डिमांड जो है वो कम हो जाता था। तो यही कारण था टेक्सटाइल इंडस्ट्री के डिक्लाइन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। The first railway line were laid down in India under which British governor? किस ब्रिटिश गवर्नर के अंडर में जो है फर्स्ट रेलवे लाइन जो है इंडिया में वो लेट डाउन किया गया था? तो वो था लॉर्ड डलहौजी 1853 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Who is the exponent of theory of economic drain of India during British rule? किसने ये थ्योरी दिया था, थ्योरी ऑफ इकोनॉमिक ड्रेन, कि मतलब जो है ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है इंडिया से, इंडिया से जो है धन का निष्कासन हो रहा है। तो ये जो थ्योरी दिए थे वो दिए थे दादा भाई नौरोजी ने, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, the English introduce Ryotwari settlement in. अंग्रेज जो है रोयतवारी सिस्टम को कहाँ इंट्रोड्यूस किया था? तो ये option D Madras and Bombay presidency में। यहाँ पे क्या होता था रोयतवारी में कि रेवेन्यू जो है वो किसान से वो डायरेक्ट कलेक्ट करते थे, इसे ही रोयतवारी कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, who author the book poverty and un British rule in India. किसने जो है poverty and un British rule in India जो बुक है वो ऑथर किया था? तो वो थे आपके दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन ए। और इसी बुक में उन्होंने जो है ये ड्रेन ऑफ वेल्थ का थ्योरी जो है इन्होंने दिया था कि जो इंडिया से है धन का निष्कासन हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, who is credited with the introduction of permanent settlement in Bengal and Bihar. किसको क्रेडिट दिया जाता है परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का बिहार और बंगाल में? तो है लॉर्ड कॉर्नवालिस, ऑप्शन बी, अस्थायी बंदोबस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, who was associated with Ryotwari settlement. कौन रोयतवारी सेटलमेंट से जो है एसोसिएटेड था? तो option C Munro, Thomas Munro जो है वो रोयतवारी सेटलमेंट से एसोसिएटेड था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, permanent settlement was a feature of, जो स्थायी बंदोबस्त था ये किसका फीचर था? तो जमींदारी सिस्टम का। इसमें क्या होता था, मैंने आपको डिस्क्राइब कर ही दिया है कि जमींदार जो है वो किसान से लगान जो कलेक्ट कराते थे और उसका कुछ भाग अपने पास रख के बाकी जो है ब्रिटिशर्स को दे देते थे। तो यही था परमानेंट सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, name the journalist who wholeheartedly champion the cause of indigo movement was. कौन सा ऐसा जर्नलिस्ट था जिसने इंडिगो मूवमेंट को काफी स्प्रेड किया था? इंडिगो मूवमेंट कहाँ हुआ था? बंगाल में। बिहार में जो हुआ था चंपारण सत्याग्रह, वो भी नील के खेती के उत्पादन के अगेंस्ट में ही हुआ था, लेकिन ये जो इंडिगो मूवमेंट है ये बंगाल में हुआ था, तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये जर्नलिस्ट कौन था जिसने स्प्रेड किया था इंडिगो मूवमेंट को बंगाल में? वो Harish Chandra Mukherjee, option C. Next question देखते हैं हम, in India the first bank of limited liability managed by Indians and founded in 1881। कौन सा पहला बैंक था इंडिया का जो लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ जो है मैनेज किया गया इंडियंस के द्वारा और जिसकी फाउंडेशन कब हुई थी? 1881 में। तो वो था Awadh commercial bank, option D. Awadh commercial bank जो है वो फर्स्ट बैंक था with limited liability managed by Indians. Next question देखते हैं हम, who among the following use the phrase un British to criticise the English. किसने जो है ये फ्रेज यूज किया था अन ब्रिटिश अंग्रेजों को क्रिटिसाइज करने के लिए? तो ये थे दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन बी। और इन्होंने poverty and un British rule in India जो बुक है इन्होंने ही लिखी थी, दादा भाई नौरोजी ने ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, हाली सिस्टम कंसर्न। हाली सिस्टम जो है किससे कंसर्न था? तो ये बॉन्डेड लेबर से, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, the British introduce the railways in India in order to. British जो है रेलवे इंट्रोड्यूस किए थे इंडिया में, किस लिए किए थे?
तो इसका आंसर है option B, facilitate British commerce, British commerce को बढ़ावा देने के लिए और एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल, और एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि RAILWAY से क्या करते थे ये सामान को एक जगह से दूसरे जगह इजीली स्प्रेड कर देते थे, और जब कहीं रिवॉल्ट होता था तो जो है सैनिक को एक जगह से वो दूसरे जगह ले जाने में RAILWAY की काफी मदद लेते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन है ये, which is the oldest trade union organisation in India. India में सबसे ओल्डेस्ट ट्रेड यूनियन ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है? तो वो है आपका option C, all India trade union Congress. तो होप आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe to my channel. Thank you.